आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे बड़ी खबर का। Mandi से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर सतपाल सत्ती के पोस्टर पर कालिख पोती गई है। बड़ी खबर आपको Mandi से बता रहे हैं, सतपाल सत्ती के पोस्टर पर कालिख पोती गई। अज्ञात लोगों ने पोस्टर पर काला पेंट किया है। आपको बता दें, बड़ी खबर Mandi से, पोस्टर लगाए गए थे जिसमें सतपाल सत्ती के चेहरे पर काली स्याही लगा दी गई है। कालिख उनके चेहरे पर लगाई गई। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया कि ये कार्य किसके द्वारा किया गया है। अज्ञात लोगों के द्वारा उनके पोस्टर पर काला पेंट कर दिया गया है। Mandi से खबर आपको बता रहे हैं, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतपाल सत्ती के पोस्टर पर कालिख लगाई गई। काली स्याही से पोस्टर में उनकी तस्वीर में पेंट कर दिया गया है। Mandi से खबर आपको बता रहे हैं। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया कि किन शरारती तत्वों ने ये काम किया है, लेकिन पोस्टर में देखा गया कि सतपाल सत्ती जो उनकी फोटो पोस्टर में लगी थी उसमें कालिख पोता गया है। तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि पोस्टर में सतपाल सत्ती की तस्वीर लगी है जिसमें कोई शख्स आकर काली स्याही लगाकर उनके चेहरे पर कालिख पोत रहा है। तस्वीर भी आपके सामने है जहां पर पोस्टर में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतपाल सत्ती के चेहरे पर कालिख पोती गई है। पोस्टर में, तस्वीर में उनके चेहरे पर काली स्याही से रंग किया गया है। हालांकि ये साफ नहीं हो पाया कि किसके द्वारा ये कार्य किया गया है, कौन से ऐसे शरारती तत्व है जिनकी ओर से ये कार्य किया गया, लेकिन वीडियो viral हो गया है। तस्वीरें सामने हैं, आपको टीवी स्क्रीन पर तस्वीरें दिखाई जा रही है जिसमें दो शख्स खड़े हैं और एक शख्स पोस्टर पर कालिख पोता नजर आ रहा है। सतपाल सत्ती के चेहरे पर केवल ये कालिख पोती गई है, तो कहीं ना कहीं ये क्या ये इशारा करता है, किसकी ओर से ये कार्य किया गया है, ये अभी तक इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि किसी के भी नाम अभी सामने नहीं आए हैं और ना ही ये साफ हुआ है कि किसकी ओर से ये काम किया गया है। लेकिन वीडियो viral हो गया है और शख्स भी साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि पोस्टर में सतपाल सत्ती के चेहरे पर काली स्याही लगाई जा रही है। कालिख पोतने का काम शख्स के द्वारा किया गया है। तो आपको बता दें, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं सतपाल सत्ती। अज्ञात लोगों के द्वारा उनके चेहरे पर कालिख पोता गया है। वीडियो viral हो गया है, लेकिन ये साफ नहीं हो पाया कि आखिर ये कौन है और किसके द्वारा ये काम किया गया है। तो अज्ञात लोगों का वीडियो सामने आया है, तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से पोस्टर लगा हुआ है जहां पर दो शख्स एंट्री करते हैं। उनमें से एक शख्स हाथ में स्केच लेकर सतपाल सत्ती के चेहरे पर काली स्याही लगा देता है। किस तरह से काली पोती जा रही है, तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। हालांकि ये साफ नहीं हो पाया है कि किसके द्वारा ये काम किया गया है, लेकिन तस्वीरों में किसी के भी चेहरे पर स्याही नहीं लगाई गई। केवल और केवल बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतपाल सत्ती के चेहरे पर कालिख पोतने का काम अज्ञात लोगों के द्वारा किया गया है और वीडियो viral हो गया है। वीडियो आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से शख्स पोस्टर के पीछे एंट्री करके हाथों में स्केच लेकर सतपाल सत्ती के चेहरे पर कालिख पोतने का काम कर रहा है। हालांकि ये अभी साफ नहीं हो पाया है कि किसकी ओर से ये काम किया गया है, लेकिन केवल सतपाल सत्ती के चेहरे पर ही क्यों कालिख पोती गई, किसके द्वारा ये काम हुआ, ये साफ नहीं हुआ है। लेकिन वीडियो सामने आया है, वीडियो viral हुआ है, अज्ञात लोगों के द्वारा ये काम किया गया है। जो टीवी स्क्रीन पर आपको हम तस्वीरें दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं किस तरह से शख्स के द्वारा ये काम किया जा रहा है। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए Mandi से हमारे संवाददाता नीरज हमारे साथ जुड़ गए हैं, ज्यादा जानकारी उनसे लेते हैं। नीरज, आपसे जानना चाहेंगे, अज्ञात लोगों के द्वारा सतपाल सत्ती के चेहरे पर कालिख पोतने का काम किया जा रहा है।
जी बिल्कुल अर्चना, जिस तरह से इन्होंने बयान दिया था राहुल गांधी के खिलाफ और जिस तरह से इन्होंने भद्र भाषा का इस्तेमाल किया था, तो उससे कांग्रेस जो है पूरी तरह से इनके खिलाफ जो है मोर्चा खोल दिया है, हल्ला बोल दिया है। और जिस तरह से ये वीडियो भी सामने आ रहा है जहां पर इनके पोस्टर पर जो है कालिख पोती गई है, हालांकि इसका पता नहीं चल पाया कि किन लोगों ने किया है, लेकिन अज्ञात लोगों के द्वारा ये बताया जा रहा है कि इनके चेहरे पर जो है इस तरह से कालिख पोती गई है। इसके साथ ही कल जो है जिला कांग्रेस कमेटी ने जो है इसके बारे में उपायुक्त Mandi है उन्हें एक ज्ञापन सौंप कर भी सतपाल सत्ती के खिलाफ जो है इन्होंने जो जिस तरह की इन्होंने भाषा का इस्तेमाल किया है उनके खिलाफ जो है FIR दर्ज करने की भी जो है शिकायत यहाँ पर दी हुई है। इससे जो यहाँ पे जो कांग्रेसी हैं उनमें भारी रोष है, जो ये है पूरी तरह से सतपाल सत्ती के खिलाफ जो है मोर्चा यहाँ पर खोल रहे हैं। जी अर्चना।
नीरज, जिस तरह से सतपाल सत्ती ने आपत्तिजनक टिप्पणी की है वो अपने आप में निंदनीय है, लेकिन तस्वीर को अगर देखा जाए तो केवल और केवल सतपाल सत्ती के चेहरे पर कालिख पोतने का काम किया जा रहा है, तो क्या माने शरारती तत्वों के द्वारा ये काम किया जा रहा है फिर, या फिर ये इशारा विपक्ष की ओर भी हो सकता है? नीरज।
जी अर्चना, इसके बारे में अभी पूरी जानकारी तो नहीं है कि ये विपक्ष का ही काम है या शरारती तत्वों का भी इसमें हाथ हो सकता है, लेकिन जिस तरह से इन्होंने टिप्पणी की है तो ये सिर्फ व्यक्ति विशेष ही है, सतपाल सत्ती है, इन्होंने इस प्रकार की टिप्पणी की है और इनके लिए जो है लोगों में और जो विपक्ष के भी दल हैं उनमें भारी रोष और गुस्सा है और लगातार इनके खिलाफ जो है कार्रवाई की मांग कर रहे हैं और जिसके साथ ही हो सकता है इस तरह की ये कार्रवाई जो है यहाँ पर भी इनके चेहरे पर पोस्टर पे जो काली पोत कर की गई है। जी अर्चना।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया नीरज आपका जानकारी के लिए। तो सतपाल सत्ती के पोस्टर पर कालिख पोतने का काम किया गया है। हालांकि आपको बता दें, पिछले दिनों सतपाल सत्ती की ओर से कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर आपत्तिजनक टिप्पणी भी की गई थी, जिससे कहीं ना कहीं कांग्रेस में भी रोष देखने को मिल रहा था। हालांकि ये साफ तौर पर नहीं कहा जा सकता कि विपक्ष का ही ये काम है, क्योंकि ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है कि किसकी ओर से ये काम किया गया है। या तो ये मान सकते हैं कि शरारती तत्व की ओर से ये काम किया गया या विपक्ष की ओर से भी ये काम करवाया गया। इस पर कुछ भी कहना अभी सही नहीं होगा, क्योंकि केवल वीडियो सामने आया है और ये साफ नहीं हो पाया है कि किसकी ओर से ये काम किया गया है।